ओके ग्रीटिंग्स एवरीवन, आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। मैं Loser आ चुका हूँ एक नए टॉपिक और एक नए video के साथ। आप सभी को अगर याद होगा तो हमने पिछला video जो देखा है वो पीसी पैकेज सॉफ्टवेयर के ऊपर है, और अब की जो video होगी ये हम बोल सकते हैं कि उसी का एक्सटेंडेड पार्ट होगा, क्योंकि इस video के बाद से हम लोग एमएस ऑफिस को एक्सप्लोर करना शुरू करेंगे। अब जैसा कि मैंने आपको पिछले video में बताया था कि एमएस ऑफिस एक पैकेज एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का एग्जाम्पल है, तो हम मान सकते हैं कि ये जो video या अब ये जो प्लेलिस्ट चलेगी वो पिछले video की या पीसी पैकेज सॉफ्टवेयर वाले video की एक्सटेंडेड होगी। ठीक है, तो आज के video में हम क्या जानेंगे? आज के video में हम जानेंगे कि MS Word क्या होता है, उसको हम किन किन तरीकों से ओपन कर सकते हैं। तो जल्दी से video को अब शुरू कर लेते हैं। तो फिलहाल मुझे ये तो नहीं लगता कि कोई ऐसा पर्सन होगा जिनको ये नहीं पता कि MS Word क्या होता है, बट फिर भी अगर किसी को नहीं पता उनके लिए मैं बता दूं, MS Word A के ए माइक्रोसॉफ्ट वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग सॉफ्टवेयर है जिसका यूज हम अपने टाइपोग्राफी या फिर किसी भी टाइप के एप्लीकेशन लिखने के लिए, एसे लिखने के लिए, थ्योरी या राइटिंग वाले कोई भी वर्क करने के लिए, डॉक्यूमेंटेशन वाले कोई भी वर्क करने के लिए यूज करते हैं। ये एक माइक्रोसॉफ्ट फैमिली से बिलोंग करता है। जैसा कि आप सभी को बताया था कि माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस पैकेज सॉफ्टवेयर होता है, उसका एक पार्ट होता है माइक्रोसॉफ्ट वर्ड। तो अब देख लेते हैं इसको हम ओपन कैसे करेंगे। अब बात कर लेते हैं माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को ओपन करने के तरीकों के बारे में। जितना मुझे जानकारी है हमारे पास चार तरीके होते हैं किसी भी प्रकार के माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस के कोई भी एप्लीकेशन को ओपन करने के लिए, जिसमें से हम अभी देखेंगे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड को कैसे ओपन करेंगे। सबसे पहला तरीका हम देख लेते हैं, आपको जाना है स्टार्ट बटन में, उसके बाद आपको टाइप करना है डब्ल्यू ओ आर डी। जैसे ही आप ये टाइप करेंगे स्टार्ट मेन्यू में आपको ये वर्ड सबसे ऊपर में देखने के लिए मिल जाएगा। अब आपके ऑपरेटिंग सिस्टम के अकॉर्डिंगली आपका स्टार्ट मेन्यू का विजुअल और आपके माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल होने का जो वर्जन है, जो वेरिएंट है, उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पे ये नाम शो होगा। जैसे कि मेरे में अभी 2021 डाला हुआ है तो यहाँ पे सिंपली वर्ड लिखा आ रहा है। अगर आपके कंप्यूटर पे 2007 या 2003 का माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस इंस्टॉल होगा तो वहाँ पे आपको लिखा आएगा माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस वर्ड 2007। तो आप वहाँ पे कंफ्यूज नहीं होइएगा। आपको सिंपली इसके ऊपर जाके क्लिक कर देना है, या तो फिर यहाँ से ओपन पे आप क्लिक कर देंगे। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस देखने के लिए मिल जाएगा। ये पहला तरीका था। अब हम बात कर लेते हैं दूसरे तरीके की। दूसरे तरीके के लिए आपको अपने डेस्कटॉप पे किसी भी खाली जगह पे राइट क्लिक करना है। जैसे आप राइट क्लिक करेंगे यहाँ पे न्यू का ऑप्शन आ जाएगा, और अगर आपके में इस टाइप का राइट क्लिक का मेन्यू नहीं आ रहा है तो ये वाला आएगा। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, न्यू में जाना है। न्यू में जाने के बाद आप सिंपल यहाँ पे देखेंगे तो word document, Microsoft Word document यहाँ पे लिखा आपको दिख रहा होगा। सिंपली आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। अब ये जो फाइल बनी है इसके ऊपर आप डबल क्लिक करेंगे तो आपका माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस ओपन हो जाएगा। ये एक न्यू माइक्रोसॉफ्ट वर्ड डॉक्यूमेंट होगा। आपको इसमें जो भी वर्क करेंगे, करने के बाद आप सेव करेंगे तो उसकी एक नई सेव्ड फाइल जिस भी लोकेशन में आप सेव करेंगे वहां पे जाके सेव हो जाएगा। और उसके बाद ये मैंने जैसे कट किया वैसे आप जब भी फिर दोबारा ओपन करेंगे तो फिर से एक ब्लैंक नई माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस की फाइल या माइक्रोसॉफ्ट वर्ड की फाइल खुल जाएगी। तो ये हमारा दूसरा तरीका था। तीसरा तरीका आपका ये स्टार्ट मेन्यू में ही होता है। स्टार्ट मेन्यू पे क्लिक करेंगे, मेरे में यहाँ पे ऑल ऐप्स यहाँ आ रहा है। विंडोज 7 में अगर स्टार्ट मेन्यू यहाँ से खुलेगा तो यहाँ पे ऑल प्रोग्राम आएगा और विंडोज 10 में सिंपली यहाँ पर से स्क्रॉल डाउन करने का ऑप्शन आएगा। तो जैसे मैं यहाँ से ऑल ऐप जा रहा हूँ तो ये जो स्क्रॉल डाउन करने का ऑप्शन आया है, ये जो स्टार्ट मेन्यू आया है, इस टाइप का स्टार्ट मेन्यू विंडोज 10 में आएगी। आपको सिंपली स्क्रॉल करके नीचे आना है। विंडोज 7 में एक फोल्डर आपको देखने के लिए मिलेगा, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस डॉक्यूमेंट या ऐसा समथिंग कुछ। वहां पे जाएंगे तो आपको ये वर्ड डॉक्यूमेंट देखने के लिए मिल जाएगा। विंडोज 10 में, विंडोज 11 में ये बाहर में यहाँ पे वर्ड करके लिखा हुआ होता है। सिंपल यहाँ पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद एक नया वर्ड डॉक्यूमेंट यहाँ से खुल जाएगा। आप अपने वर्क के अकॉर्डिंगली नए टेम्पलेट्स ले सकते हैं या तो एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करके एक ब्लैंक डॉक्यूमेंट आप ओपन कर सकते हैं। और चौथा, आखिरी और सबसे अच्छे तरीके की मैं बात करूं तो वो होता है रन कमांड के थ्रू। रन कमांड क्या होता है, एक विंडोज प्लस are की प्रेस करने पे ये एक रन मेन्यू खुलती है, एक रन की विंडो आती है जिसपे आप जो भी कोड लिखेंगे तो वो कोड जिस भी ऑपरेशन को परफॉर्म करेगा वो ऑपरेशन या वो एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, जब मैंने विंडोज प्लस आर प्रेस किया तो मेरा लास्ट एक्शन था विन वर्ड। विन वर्ड ही वो कोड है, वो कमांड है जिसके थ्रू आपका माइक्रोसॉफ्ट वर्ड खुलेगा। तो आपको क्या करना है, सिंपली विंडोज प्लस are एक बार और मैं करके दिखा देता हूँ आपको। विंडोज प्लस are की प्रेस करना है, ये रन का शॉर्टकट खुल जाएगा। आपको ये बैक स्पेस दबा के ये जो लिखा है वो हटाना है। यहाँ पे आपको टाइप करना है विन वर्ड और उसके बाद इंटर की प्रेस कर देना है या तो फिर अपने माउस से ओके क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इंटर प्रेस करेंगे या ओके क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक न्यू फाइल देखने के लिए मिल जाएगा। आपको सिंपल यहाँ पे ब्लैंक डॉक्यूमेंट पे क्लिक करना है और यहाँ से हमारा एक नया डॉक्यूमेंट वन आप देख सकते हैं, न्यू डॉक्यूमेंट यहाँ से ओपन हो जाता है। अब आपको कुछ नहीं करना है, आप अपना पेज को फॉर्मेट कीजिए, टेक्स्ट बनाइए, जो भी आपको यहाँ पे काम है वो काम कंप्लीट कीजिए, उसके बाद फाइल को सेव कर लीजिए। तो ये थी आज की video how to open a Microsoft Word, जिसका मैंने आपको चार मेथड बताया है। अगर आपके पास कोई और मेथड हो या किसी और तरीके का आपका पता हो कि हम इन चारों के अलावा किसी और तरीके से भी ओपन कर सकते हैं, तो आप मुझे वो तरीका कमेंट में बिल्कुल बताइएगा, मुझे जान के बड़ी खुशी होगी। एक नई जानकारी मेरे भी डिक्शनरी में ऐड हो जाएगी। और अगर आपको वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और जो चैनल पर नए आए हैं वो उस चैनल को सब्सक्राइब करे बिना बिल्कुल ना जाइएगा। इस तरीके के और भी वीडियोस आपको इस चैनल पर मिलेंगी। और अब हम माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का एक जर्नी करने वाले हैं जिसमें वन बाय वन सारे मॉड्यूल को हम देखते हुए समझेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड का हम यूज़ किस किस प्रकार से और किस किस चीज़ों के लिए कर सकते हैं। मैं मिलता हूं आपसे एक नए वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।